दोस्तों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त RAVI SHUKLA और आज एक नए उद्देश्य, एक नए दृष्टिकोण के साथ मैं आपके बीच आया हूं। और आज का हमारा जीवन जीने का दृष्टिकोण ये है कि हमारे जीवन में सहनशीलता का, संवेदनाओं का, भावनाओं का कितना बड़ा योगदान है। यदि संवेदनशीलता, यदि सहनशीलता हमारे जीवन में नहीं है तो ये मानकर चलें हमारे जीवन में एक बहुत बड़े भाव का अभाव है। एक ऐसी कहानी जो आज मैं अपने किताबों के घर से आपके बीच लेकर के आ रहा हूं, जिस कहानी को सीख करके, सुन करके, समझ करके हम और आप अपने जीवन में SAHANSHIL बनने की ओर अग्रसर होंगे। और यदि आप SAHANSHIL बन जाते हैं तो यकीन मानिए आपके जीवन में कई सारी ऐसी तकलीफें हैं जिनसे आपको निजात मिल जाएगी, जिससे आप दूर हो जाएंगे। बहुत बड़ी बड़ी मुश्किलों के समय आप अपने आप पर संयम रख पाएंगे, कंट्रोल रख पाएंगे, आपका दिमाग संतुलित हो जाएगा। तो आइए मैं सीधे सीधे आपको कहानी से जोड़ता हूं। कहानी कुछ यूं है। एक बार महाराज छत्रपति शिवाजी महाराज जंगल के भीतर सैर करने के लिए गए। वे अपने पूरे सैन्य बल के साथ जंगल में सैर कर रहे थे और जंगल में सैर करते करते वे रथ से उतर करके पैदल चलने लगते हैं। थोड़ी ही दूर चलते रहते हैं, चारों तरफ की हरियाली को देखते हुए जैसे ही उनका सर ऊपर की तरफ जाता है तभी अचानक एक पत्थर आकर के उनके माथे पर लगता है। उन्हें जख्म तो नहीं होता लेकिन चोट लगती है, एक दो खून की बूंदें बाहर आ जाती हैं। जितने भी उनके सैनिक थे, सिपाही थे, सभी के सभी मुस्तैद हो जाते हैं। सभी में इस बात का गुस्सा, क्रोध होता है, रोष होता है कि किसने छत्रपति शिवाजी महाराज के ऊपर पत्थर मारने की जरूरत की। सभी अपनी अपनी ड्यूटी बजाने के लिए, सभी अपने अपने आप को श्रेष्ठ साबित करने के लिए चारों तरफ, चारों दिशाओं में फैल जाते हैं, गुम हो जाते हैं। और तभी तीन सिपाही पकड़ करके एक झाड़ के पीछे से, वृक्ष के पीछे से, बागड़ी के पीछे से एक बुढ़िया को लेकर के आते हैं। एक बुजुर्ग महिला जिसके हाथ में एक हाथ में लाठी है, दूसरे हाथ में दूसरा पत्थर उठा करके रखा है कि अगला निशाना तो मैं पक्का लगाऊंगी। शिवाजी महाराज के सामने उस बुढ़िया को लाया जाता है। सेनापति कहते हैं कि हे बुढ़िया, क्या तुमने छत्रपति शिवाजी महाराज के ऊपर पत्थर मारा? छत्रपति शिवाजी महाराज उसे देख रहे होते हैं, निहार रहे होते हैं। वह बुढ़िया बड़े आत्मविश्वास के साथ कहती है, हां मैंने ही पत्थर मारा है।
तब शिवाजी महाराज उस बुजुर्ग महिला की तरफ देख करके बड़े नम्र स्वभाव से कहते हैं कि हे माते, आपने पत्थर क्यों मारा? क्या आप मुझे कारण बता सकती हैं? मैंने तो आपका कुछ नहीं बिगाड़ा, और यदि मैंने कोई गलती की है तो मुझे उसकी सजा मिलना चाहिए। हालांकि आप सजा दे चुकी हैं, लेकिन मुझे मेरी गलती का एहसास तो कराइए। छत्रपति शिवाजी के इस नम्र स्वभाव को देख करके उस बुजुर्ग महिला ने बड़े नम्रता के साथ उत्तर दिया, छत्रपति शिवाजी महाराज आप हैं? मैं तो आपको पहली बार देख रही हूं। महाराज माफ करें, मैंने पत्थर आप पर नहीं मारा था, मैं पत्थर इस पेड़ को मार रही थी, इस पेड़ पर लगे आम को मार रही थी। मेरे घर में मेरा पोता, छोटा सा पोता, जो कि बहुत भूखा है और आम आम करके चिल्ला रहा था। मैं तो उसे आम तोड़ करके देना चाहती थी, पर मेरी उम्र अधिक होने के कारण मेरे हाथ से पत्थर आम की डाली तक नहीं पहुंच पा रहा था और अकस्मात अनजाने में ये महाराज के सर पर आ लगा। इसमें मेरा कोई दोष नहीं है, फिर भी यदि आप मुझे दोषी मानते हैं तो आप जो भी सजा देंगे मुझे कबूल होगा। छत्रपति शिवाजी महाराज की जगह यदि कोई दूसरा व्यक्ति होता और सामने गुनाह कबूल करने वाला होता तो वह उसी वक्त उसे सजाएं मौत दे देता, क्योंकि राजा को पत्थर लगा था। सेनापति उसका सर कलम कर देते क्योंकि राजा को पत्थर लगा था। उसे तुरंत वहीं पर कारावास की सजा दे दी जाती क्योंकि महाराज को पत्थर लगा था। लेकिन छत्रपति शिवाजी महाराज ने अपने दिमाग में यह सोचा, उन्होंने सोचा कि यदि ये साधारण सा वृक्ष एक पत्थर सह करके, कई पत्थर सह करके इस बुजुर्ग महिला को आम दे सकता है, यदि ये अबोध, अबोल, SAHANSHIL पेड़, SAHANSHIL और दयालु वृक्ष इतने पत्थर खा करके भी उसे सह जाता है, उसे सहन कर जाता है, तो मैं एक पत्थर की क्या मार नहीं सह सकता? उन्होंने उस वृक्ष की तरफ देखा, उस वृक्ष की तरफ देख करके मन में ऐसे सोचने लगे कि यह पेड़ जो इस महिला को पत्थर मारने की बजाय मीठे फल देता हो, जिसके अंदर भावनाएं नहीं है, जिसके अंदर संवेदनाएं नहीं है, तो मैं तो इंसान हूं, मैं तो मानव हूं, इसमें और मुझ में कुछ तो फर्क होना चाहिए। महाराज ने उस बुढ़िया की तरफ देखा। ऐसा सोचते हुए उन्होंने बुढ़िया को कुछ स्वर्ण मुद्राएं भेंट की और स्वर्ण मुद्राएं भेंट करने के साथ साथ अपने सेनापति को कहा कि सेनापति, आप इस महिला को जितने फल यहां से चाहती है, बजाय इसके कि आम, जितने प्रकार के फल ये चाहती है उसे इस फल को इनाम के रूप में देकर के अपने रथ से इसे इसके घर तक छोड़कर आओ और देखो कि यदि इसके घर में खाने पीने की उचित सामग्री ना हो तो उसकी भी व्यवस्था करवाई जाए। महाराज के इस प्रकार के नम्र स्वभाव को देख करके, महाराज की सहनशीलता को देखकर और महाराज की संवेदना को देखकर उस बुजुर्ग महिला ने मात्र दो चीजें कही कि यदि किसी प्रदेश का राजा आप जैसा SAHANSHIL और संवेदनशील हो तो उस देश की प्रजा को कभी किसी प्रकार की तकलीफ नहीं होगी। और दूसरे शब्द कहे कि जिस प्रकार से आपने मेरे जीवन के दुख का हरण किया है, भगवान करे, ईश्वर करे कि कभी आपके जीवन में आपको दुख का सामना ना करना पड़े। शिवाजी महाराज मुस्कुराते हुए उसकी तरफ से आगे बढ़ जाते हैं। मित्रों, हमारे और आपके जीवन में भी ठीक उस इसी प्रकार की परिस्थितियां आती हैं। हम और आप छोटी छोटी सी बातों में बार बार हैम्पर कर जाते हैं। हम बार बार अपने आप को तिलमिलाने से रोक नहीं पाते। हमारा चेहरा तमतमाने लगता है। हम इतने ज्यादा हाइपर हो जाते हैं कि हम सामने वाले पर सीधे सीधे चढ़ने की कोशिश करते हैं। हमारी आवाज उठने लगती है, हमारे शब्द गूंजने लगते हैं। हम एक बार भी नहीं सोचते कि यदि हम उस वक्त उस घड़ी में शांत हो जाएं तो यकीन मानिए हमारे और आपके जीवन में कितनी प्रकार की समस्याओं का निराकरण अपने आप हो जाएगा। मैं इस बात को स्वीकार कर रहा हूं कि हां, इससे पहले कई प्रकार की इसी प्रकार की वस्तुस्थिति कुछ मेरे जीवन में भी थी। जो लोग मुझे जानते हैं, पहचानते हैं, वे इस बात को जानते हैं और मानते हैं कि सरेआम चिल्लाना और सरेआम लड़ाई झगड़ा करके अपनी बातों को मनवाना एक वक्त मेरा स्वभाव हुआ करता था। लेकिन जब से इन बातों को, इन कहानियों को पढ़ना और इनके ऊपर इंप्लीमेंट करना शुरू किया है, तब से यकीन मानिए कि इस प्रकार की समस्याओं के समय आज भी एक दो बार ऐसी घटनाएं घट जाती हैं जहां पर हम अपना आपा आज भी खो देते हैं। लेकिन संभवतः अधिकतर समय कोशिश ये रहती है कि हम अपने आप पर कंट्रोल करें, हम अपने आप पर नियंत्रण रख सकें। और जब हम अपना नियंत्रण अपने ऊपर रख पाते हैं तब सामने वाला आपको यकीन मानिए अनुकरणीय हो जाते हैं आप उसके लिए, वो आपका अनुसरण करने लगता है और उसकी दुआओं में आप आ जाते हैं, उसके आशीषों में आप आ जाते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी, जिस कहानी का सार ये है कि हमारे और आपके जीवन में कभी भी यदि सहनशीलता का भाव छूटने लगे, यदि कभी हमें लगे कि ये चीजें हमें सहन नहीं हो रही है, तो उस परिस्थिति में अपने आप को ढालने की कोशिश कीजिए। न जाने दुनिया में ऐसे कितने उदाहरण हैं जिन उदाहरणों ने, आप राम का उदाहरण लीजिए, जिनके जैसा SAHANSHIL व्यक्तित्व पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा। वो एक ऐसे SAHANSHIL व्यक्तित्व हैं जिनके हाथों से राजपाट गया लेकिन उनके मुंह से कोई शब्द ना निकले, जिनके हाथों से अपना पूरी जो व्यवस्था उन्हें मिलने वाली थी वह छूट गई, पिता का साथ छूट गया, माता का साथ छूट गया, परिवार का साथ छूट गया, लेकिन उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। यूं ही नहीं कोई राम से श्री राम बनता। राम से श्री राम बनने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। राम से श्री राम बनने के लिए आपको अपने आप को जलाना और तपाना पड़ता है। खाली पैर नंगे पांव उन्हें 14 बरस चलने पड़े। जिस खड़ों को लेकर के निकले थे वो खड़ों भी भरत लेकर के चला गया।
यकीन मानिए पैरों में कांटे चुभ रहे थे जब राम के, तो राम उस धरती मां से कहते हैं कि हे धरती मां, तुम ये कांटे जब यहां से भरत गुजरेगा तब इन कांटों को उठा लीजिएगा, अपने दामन में छिपा लीजिएगा। तब धरती वहां पर प्रकट होकर के कहती है, भगवान आपसे सुकुमार और सुकोमल कौन हो सकता है? यदि आप मेरे कांटों को सह सकते हैं तो क्या भरत आपसे ज्यादा सुकुमार और सुकोमल है? तब राम कहते हैं कि मैं इस बात को सह गया कि मेरे पांव में कांटे चुभे, लेकिन जब भरत को पता चलेगा कि मेरे पांव में कांटे चुभे हैं तो मुझसे अधिक पीड़ा भरत को होगी। ये होती है संवेदनाएं, ये होती है भावनाएं एक दूसरे के व्यक्तित्व के बीच, एक दूसरे के गहरे रिश्तों के बीच। यदि हम और आप अपने जीवन में राम के जैसा श्री राम बनने की ओर अग्रसर होना चाहते हैं तो यकीन मानिए हमें तपना होगा, हमें अपने आप को आंच पर जलाना होगा, हमें अपने आप को तपन की दृष्टि से देखना होगा और खुद को हर प्रकार की दृष्टि से ये मान करके चलिए कि कठोर से कठोर परिस्थिति में भी संयमित रहना होगा। सहनशीलता का यही सबसे बड़ा हमारे जीवन में योगदान है कि हम हर प्रकार की विपरीत परिस्थितियों से उठ करके बाहर आ जाते हैं और खुद को सर्वश्रेष्ठ बनाने की ओर अग्रसर हो जाते हैं। यह थी आज की कहानी। कहानी आपको कैसी लगी आप हमें जरूर बताएं। कमेंट बॉक्स में आकर के आप अपनी राय दें। यदि आप किसी प्रकार की सूचना हम तक पहुंचाना चाहते हैं या कोई सलाह या सुझाव देना चाहते हैं, उसका भी हम स्वागत करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, आभार। जय हिंद, जय भारत।